जिस प्रकार इंदौर स्वच्छता में नंबर वन है, उसी प्रकार अब इसे ट्रैफिक में भी नंबर वन बनाने के कवायदे तेज होते दिखाई दे रहे हैं। शहर के विभिन्न क्षेत्रों में ट्रैफिक समस्याओं और उनके निराकरण के लिए कलेक्टर कार्यालय में जिला सड़क सुरक्षा समिति की बैठक हुई। देखिए इस खास रिपोर्ट में। बैठक में सांसद व समिति अध्यक्ष शंकर लालवानी, कलेक्टर मनीष सिंह सहित नगर निगम कमिश्नर, आरटीओ, एसपी ट्रैफिक सहित नेशनल हाईवे व अन्य संबंधित विभागों के अधिकारी शामिल हुए। शहर में व्याप्त ट्रैफिक समस्याओं के निराकरण के संबंध में बैठक में चर्चा की गई। सांसद शंकर लालवानी के मुताबिक शहर के मध्य में ट्रैफिक दबाव और शहर के बाहरी हिस्सों में ट्रैफिक समस्याओं के साथ ही नेशनल हाईवे व अन्य स्थानों पर व्याप्त समस्याओं पर चर्चा की गई। इस दौरान उन्होंने ट्रकों के कारण होने वाले दबाव को कम करने के लिए स्थानीय प्रतिनिधियों व व्यापारियों से बात की जाएगी।
ट्रैफिक की बैठक आज बहुत दिनों समय बाद हो रही थी और उसमें शहर के बहुत सारे इशू थे। खास करके शहर के मध्य में जो यातायात दबाव है, उस यातायात दबाव को ध्यान में रखते हुए क्या क्या आवश्यक कदम उठाएँ और शहर के बाहरी हिस्से में वहाँ भी क्या किस प्रकार की समस्या आ रही है, उसको लेके चर्चा और उसके बाद नेशनल हाईवे और जो आउटर रिंग रोड से उधर की लगी हुई गाँव है या शहर का जो हिस्सा है उनतीस गाँव, उसमें जो समस्या रही उन सब पे अलग अलग विषयों पे चर्चा हुई। ये ध्यान में आ रहा था कि जो शहर में ट्रकों का आवागमन है कुछ स्थानों पर है। इन ट्रकों के आवागमन के लिए हम स्थानीय जनप्रतिनिधियों के साथ और उनके व्यापारिक संगठन के साथ बैठ के चर्चा करेंगे और जिसके कारण यातायात का दबाव बना रहता है उसको निराकरण करने में प्रयास करेंगे। मुख्यतः तीन चार जगह पर इस प्रकार की समस्या आती है। एक तो जो अंतिम चौराहा है वहाँ पर, दूसरा हमने देखा अनाज मंडी, लोहा मंडी वहाँ पर, तीसरा जो आउट रिंग रोड है, रिंग रोड के कुछ हिस्सों पर हमने देखा ट्रकें खड़ी हो जाती है। आज हमने टाउन कंट्री प्लानिंग के अधिकारियों को बुलाया था और आरटीओ और ट्रैफिक वालों से ये कहा है कि ऐसे कौन से स्थान हैं जहां ट्रकों की पार्किंग, क्योंकि लगभग साठ हज़ार ट्रकें ऐसी है जो इंदौर के आसपास रहती हैं, जिनका ट्रांसपोर्ट से जुड़ा हुआ व्यवसाय है। इसी ट्रकों के लिए जब वो दिन में आके खड़ी होती है या या फिर मैकेनिक को कुछ काम करना पड़ता है तो उसके लिए भी स्थान उपलब्ध होना चाहिए। ये भी चर्चा की गई। आने वाले दिनों में हम स्थान कौन से उपयुक्त होंगे उस पर चर्चा करेंगे ताकि ट्रकों को व्यवस्थित पार्किंग हो सके और शहर में इसका दबाव कम पड़े।
उनकी माने तो कई स्थानों पर लेफ्ट टर्न की समस्या है, जिसमें थोड़ा सा काम करने से व्यवस्थाओं में सुधार आ सकता है। वहीं 10 ब्लैक स्पॉट को कमेटी द्वारा राय ली जाएगी। कई स्थानों पर डिवाइडर की जो दिक्कत है उसे सुधारा जाएगा। समिति का मुख्य उद्देश्य है कि एक्सीडेंट में मौत ना हो।
दूसरा, कुछ स्थानों पर लेफ्ट टर्न को लेके बात हुई, कुछ स्थानों पर आ, हमने देखा नौलखा, भौरकुआ ऐसे नेरो बॉटल नेक है कुछ जगह जिसमें थोड़ा काम करने से इम्पेक्ट ज़्यादा आ सकता है। उसके लिए क्या क्या कर सकते हैं, जैसे बहर का थाना है उसको शिफ्ट करना है और नौ लखा पर ट्रकों का जाम लगता है उसको देखिए तीन इमली, कुछ ब्लैक स्पॉट भी हैं, शहर में भी है, शहर के बाहर बाहर भी हैं। अगर हम एम आर टेन पे देखें तो लोको चौराहे के आसपास भी हमने देखा किस प्रकार के एक्सीडेंट होते रहते हैं। तो ऐसे दस स्पॉट आइडेंटिफाई करें, उसकी एक action committee report, action committee committee बनाई गई, वो स्पॉट पे जाएगी, उसमें सभी विभाग के अधिकारी रहेंगे, वो वहाँ जाके देखेगी और किस प्रकार इसका हल हो, तकनीकी लोगों से राय लेकर उसमें आगे हम बढ़ेंगे। शहर के कुछ बाहरी हिस्सों में डिवाइडर नहीं है। उदाहरण के तौर पर अगर हम राजीव गांधी चौराहे से राऊ की तरफ जाएं तो वहाँ डिवाइडर बहुत छोटे लगे हैं, लोगों का क्रॉस वहाँ से पैदल भी होते रहते हैं और कहीं-कहीं जो हमने बीच में देखा लोगों ने आने जाने के लिए खोल रखे हैं, उसके कारण भी एक्सीडेंट होते हैं। और ऐसे ही रुचि सोया जो हमारा मांगलिया क्षेत्र है वहाँ पर तो डिवाइडर है ही नहीं। नगर निगम से कहा गया है कि वो जो हमारे डिवाइडर बनाने के, वो डिवाइडर भी ऐसे बने कि ऊंचे बने। जो हमने देखा कि जो ब्लॉक लगते हैं जो लगभग तीन फीट ऊंचे रहते हैं, जो रेडीमेड ब्लॉक रहते हैं सीमेंट के, वो हटाए भी नहीं जा सकते हैं और पोर्टेबल भी रहते हैं, वो वहाँ लगाए जाएं ताकि कम से कम एक्सीडेंट कम से कम हो। नेशनल हाईवे पे भी जो ऐसे स्पॉट है, उन नेशनल हाईवे वालों के साथ कहा गया है कि उन स्पॉट को जो जिला प्रशासन ने आइडेंटिफाई करें, उनको अधिकारी के साथ दौरा करके किस प्रकार हम वो मौतें कम कर सकते हैं। हमारा मुख्य उद्देश्य है कि एक्सीडेंट से हम किस प्रकार लोगों की जान माल की रक्षा कर सकते हैं, वो मुख्य उद्देश्य है।
शहर में पार्किंग व्यवस्थाओं को भी दुरुस्त करने पर विचार किया जा रहा है। कुछ स्थानों पर पार्किंग बनाने व कुछ रोड को वन वे करने की तैयारी की जा रही है।
तो इस प्रकार शहर में पार्किंग वाला हिस्सा है, किस प्रकार पार्किंग की जगह बढ़ाई जाए, तो पार्किंग के लिए स्मार्ट सिटी में कुछ स्थानों को चयन किया गया है। आने वाले दिनों में स्मार्ट सिटी की जब बोर्ड की बैठक होगी उसमें उस पर निर्णय लिया जाएगा। बाकी पार्किंग के लिए भी हम विचार कर रहे हैं कि कुछ स्थानों पर पार्किंग पार्किंग और बढ़ाई जाए, कुछ स्थानों पर वन वे की भी चर्चा हुई है। तो कुल मिला के ये बैठक बहुत दिनों बाद थी, हमने ये निर्णय लिया है कि अब प्रतिमाह हम इस ट्रैफिक की यातायात की जो बैठक है वो करेंगे और उसकी एक्शन रिपोर्ट हर माह अब आएगी और इसमें कोऑर्डिनेशन के लिए अधिकारियों को नियुक्त किया गया। आने वाले दिनों में हम उसकी रिपोर्ट भी लेंगे।
चौराहों पर लगने वाली महापुरुषों की प्रतिमाओं के संबंध में शंकर लालवानी ने अपील की है कि अगर महापुरुषों की प्रतिमा लगाना है तो उसे चौराहे के एक तरफ लगाई जाना चाहिए।
कि इस संबंध में जिनसे चर्चा करना है उससे चर्चा मेरी भी हुई थी और बाकी लोगों की भी हुई थी। हमने कुछ स्थान वहाँ चुने हैं, उन स्थानों पे आने वाले दिनों में शीघ्र निर्णय करेंगे। हम भी चाहते हैं कि प्रतिमा अच्छी तरह अच्छे स्थान पर लगे और उसका सौंदर्यीकरण भी हो।
मुझे लगता है कि शीघ्र ही इसमें निर्णय लिया जाएगा। प्रपोजल बन गए हैं, उसकी दो डिजाइन, दो स्पॉट के लिए प्रपोजल बनाए हैं और दोनों में से एक निर्णय करके शीघ्र हम करेंगे। पिछले कई सालों से मैं चूँकि नगर निगम में भी पंद्रह साल रहा, फिर इंदौर विकास प्राधिकरण में रहा, मुझे देखने में आया कि जब हम सड़क चौड़ी करते हैं या यातायात का दबाव ब्रिज बनाते हैं, वो बनाते हैं, तो कहीं ना कहीं रोटरी छोटी करना, शिफ्टिंग करना, तो किसी भी महापुरुष की प्रतिमा लगी हो उसको शिफ्ट करने में बड़ा मन में एक बोझल रहता है। तो मुझे लगता है कि आने वाले समय में अगर ऐसा लगता है कि कोई महापुरुष की प्रतिमा लगाना हो तो उसके लिए ऐसा स्थान उपयुक्त होना चाहिए, आइडियल होना चाहिए जो उस चौराहे के कॉर्नर पे हो, उसमें बीच में ना हो, ताकि आने वाली पीढ़ी को अगर कुछ कर, उसका विकास करना पड़े तो मूर्ति स्थापित न करना पड़े। ये एक मन में बात आई थी और वो आज हमने कही है। और मैं आपके माध्यम से भी सभी समाज के प्रमुख और सभी दलों से ये कहूँगा कि मूर्ति अगर लगानी भी है तो कॉर्नर पे लगानी चाहिए, न कि बीच में लगानी चाहिए।
देखा जाए तो सांसद व समिति अध्यक्ष शंकर लालवानी द्वारा अब शहर की ट्रैफिक व्यवस्थाओं में सुधार कर शहर को ट्रैफिक में भी नंबर वन बनाने के प्रयास शुरू हो गए हैं। Bureau report, MP news, Indore.